आज की रेसिपी है दहगी आलू आप इस तरह से आलू की सब्जे बना कर देखे बनाना बहुत ही सिंपल है बट एक खानी का टेस्ट बढ़ा देता है आप इसे रोटी या पूरी के साथ सर्फ करें आपको बहुत ही पसंद आएगा चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं एक ब तेल में लाइट गोल्डेन ब्राउन होने तक अछी तरह से फ्राइए प्याव करें लेना है अब आजकर बोल में इसे हमें रह rain में जृ और दॉनैशा अ च्जी घंट में लहना है हैं छोटा सा दाल चीनी इसे कुछ सेकेंड के लिए आप तेल में फ्राइ कर ले अब इसमें एक सूखी लाल मेश डाल दे हर इमेच हर इमेच आप अपने टेस्ट के कोडिंग कम ज्यादा करें और एक चमच अधरक लशन का पेस्ट डाल दे अधरक लशन को लाइट ब्राउन होन इसमें हम कुछ ड्राइ मसाला डालेंगे एक चोटी चमच धन्या पाउडर आधी चोटी चमच हल्दी एक चोटी चमच कस्मीरी रेट चिली पाउडर नमक स्वादा नुसार इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाला हमारा जले नहीं और अच्छी तरह से मिल जाए इस रेशेपी में बहुत कम मसाला लगता है बट खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है इसे अच्छी तरह से मिला ले और इसे बिना कभर किये हुए आप 2-3 मिनाट के लिए मिडम फ्लेम में पकने दे देख सकते इसका पानी सुक चुका है आप इसे कभर कर दे और इसका प्लेम लोग करकी इसे 10 मिनाट तक पकने दे ताकि मसाला हमारा अच्छी तरह से पक जाए य वाट इसे आप पीच में एक दो बार जरूर मिला ले ताकि मसाला नीचे से जले नहीं लगत 10 मिनाट कंप्लीट हो चुका है इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं आप देख सकतक इस में तोड़ा सा मसाले का टेंप्राचर कम होगा इसमें हम दही डालेंगे मैंने यहाँ पे लगभख 4 चमस दही लिया है यह बहुत ज़्यादा खटा दही नहीं है अब नौर्मल दही लें और इसे लगातार मिलाते हुए अच्छी तरह से मिला लें अब इसे कभर कर दे और लो फ्लेम में इसे पांच मिनट तक पकने दे ताकि दही हमारा अच्छी तरह से पक जाए पांच मिनट कम्प्लीट हो चुका है अब देख सकतो तेल उपर आने लगे हैं मसाले से अब इसमें फ्राइ किया हुआ अलू डाल दे और इसे अच्छी तरह से मिला लें अब इसका फ्लेम आप मीडियम कर दे क्योंकि हमारा आलू और मसाला दोनों अच्छी तरह से पका हुआ है और इसे मीडियम फ्लेम में एक दो मिनट के लिए फ्राइ कर लें मसाले के साथ आलू को अब इसमें हम भारी कटा हुआ हरा धन्या डालेंगे अगर करता का फ्लेवर अच्छी तरह से सब्जी में आ जाए लगवाग एक मिनट हो चुक है इसका फ्लेम बंद कर दे हमारा दही आलू बनकर रेडी है आप इसे राइस रोटी या पूरी के साथ सब कर आपको टेस्ट पसंद आएगा रेसीपी अच्छी लगी तो प्लेस वीडि झाल झाल